बॉलीवुड एक्ट्रेस रश्मिका मंदाना का डीप फेक वीडियो बनाने वाला मुख्य आरोपी आंध्र प्रदेश से गिरफ्तार कर लिया गया है। दिल्ली पुलिस ने वीडियो बनाने वाले आरोपी ईमानी नवीन नामक शख्स को गिरफ्तार किया है। आपको बता दें कि 6 नवंबर को एक वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा था, जिसमें रश्मिका मंदाना लिफ्ट में नजर आ रही थी। रश्मिका ने दिल्ली पुलिस में इसकी शिकायत दर्ज कराई थी, जिसके बाद स्पेशल सेल की आईएफएसओ के द्वारा एसीपी विजय गहलोत की निगरानी में 500 से ज़्यादा सोशल मीडिया अकाउंट्स को खंगालते हुए इस तमाम मामले को इंस्पेक्टर हंसराज स्वामी और एसआई कपिल यदुवंशी की टीम के द्वारा एसीपी मनोज कुमार के द्वारा आरोपी 24 वर्षीय ईमानी नवीन को आंध्र प्रदेश से गिरफ्तार कर लिया गया है। पूछताछ से सामने आया कि आरोपी अपने फॉलोअर्स बढ़ाने के लिए ऐसी डीप फेक वीडियो का इस्तेमाल कर रहा था, जिसकी जानकारी डीसीपी आईएफएसओ हेमंत तिवारी के द्वारा प्रेस वार्ता करके दी गई। दिल्ली पुलिस मुख्यालय से Dainik Bhaskar संवाददाता अफशा खान की रिपोर्ट।
बहुचर्चित मामला डीप फेक वीडियो को इफ्सो स्पेशल सेल के द्वारा सॉल्व कर लिया जाता है। डीसीपी हेमंत तिवारी मेरे साथ इस वक्त मौजूद है, बात करते हैं इनके साथ में। डीप फेक वीडियो होता क्या है, पहले मैं आपके द्वारा समझना चाहूंगी।
मैम, डीप फेक वीडियो वो वीडियो होता है जिसमें जो एक्चुअल वीडियो होता है उसको मैनिपुलेट करके, उसको एडिट करके कोई दूसरी चीज़ें उसमें कही जाती हैं, जिसके अनुसार उसमें लिप सिंकिंग और फेशियल एक्सप्रेशन भी अकॉर्डिंगली मॉडिफाई करते हैं और टोटली नई चीज़ ऐसा प्रतीत होगा उस वीडियो में हो रही है जो कि एक्चुअल में नहीं हुई है।
सर, इसमें किसकी गिरफ्तारी की जाती है, क्योंकि बहुचर्चित मामला रहा है आपके लिए?
इस पर्टिकुलर केस में एक नोटेड एक्ट्रेस हैं, उनका एक डीप फेक वीडियो वायरल हुआ था। उस मैटर में डीसीडब्ल्यू से हमारे पास कंप्लेंट आई थी। कंप्लेंट पे हमने केस दर्ज दर्ज करने के बाद 500 से ज़्यादा सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म में जो अकाउंट है उनको एनालाइज किया और दसों लोगों से ज़्यादा हमने लोगों से पूछताछ की, जिसमें हम बिहार भी गए, हमने पंजाब भी गए, दिल्ली एनसीआर से भी लोगों को बुला के पूछताछ की, फिर तेलंगाना पहुँचे और अल्टीमेटली हमारा जो मुख्य आरोपी है ई नवीन, उसे हमने आंध्र प्रदेश के गुंटूर ज़िले से गिरफ्तार किया है।
सर, यदि अक्यूज की बात कर ली जाए तो इस तरह की बनाया क्यों था, इसका कारण क्या रहा, मुख्य कारण क्या रहा, उस अक्यूज की प्रोफाइल क्या कहती है?
ई नवीन एक 24 साल का लड़का है जिसने बीटेक किया है चेन्नई से इलेक्ट्रॉनिक एंड कम्युनिकेशन में। इसका जो मेन है, ये जब 2021 में बीटेक करके निकला तो कोविड का टाइम चल रहा था, तो जब उसे कहीं बाहर जॉब नहीं मिली तो इसने डिजिटल प्लेटफॉर्म पे ही अपना काम चालू किया और इसने कुछ ऑनलाइन कोर्सेज भी किए डिजिटल एडिटिंग के। इसके आधार पे इसने फ़ैन पेज बनाए एक पर्टिकुलर एक्ट्रेस का। इसके अलावा ये टोटल तीन फ़ैन पेज चलाता है, बट इसके एक डेढ़ साल में भी फॉलोअर ज़्यादा नहीं हुए। जब इसने देखा कि दूसरे जो इसी तरीके का जो सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर काम कर रहे हैं उनके फॉलोअर्स मिलियंस में हैं, तो उसे ये आइडिया आया कि इस तरीके से हम लोग वीडियो बना सकते हैं। फिर उसने एक यूट्यूब पे इस पर्टिकुलर वीडियो को बनाने के पहले एक यूट्यूब पे एक उसने कोर्स किया ऑनलाइन और वहाँ से सीख के उसकी बातों को इम्प्लीमेंट करके इसने ये पर्टिकुलर वीडियो 12 अक्टूबर 2023 को बनाया।
सर, इसके साथ ही एक आखिरी सवाल आपसे लूँगी कि डिजिटल अरेस्टिंग क्या होता है, क्योंकि साइबर क्राइम के द्वारा जिस तरह से क्राइम अलग अलग तरीके से किए जाते हैं, इसमें डिजिटल अरेस्टिंग की बात कर ली जाए तो बहुत मुख्य रूप से सामने आता है। आपके द्वारा समझना चाहूँगी इस चीज़।
डिजिटल अरेस्ट नाम की कोई चीज़ हमारे भारत के कानून में ना ही तो आईपीसी में, ना ही सीआरपीसी में और ना ही जो अभी हमारे नए कानून लागू हुए हैं, भारतीय न्याय संहिता, भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता, इसमें कहीं पे भी डिजिटल अरेस्ट नाम की कोई चीज़ नहीं है। कुछ फ्रॉडस्टर आपको फ़ोन करके अलग अलग तरीके के ऑफिशियल के रूप में वो इम्पर्सनेट करते हैं, जैसे सीबीआई ऑफिशियल, नारकोटिक ऑफिशियल, और वो फिर कहते हैं कि आपने ये कुछ गलत काम किया है, जैसे कि आपका पार्सल इंटरसेप्ट हुआ है, कस्टम पे आपका कोई पार्सल मिला है जिसमें बहुत सारा ड्रग्स है, बहुत सारे इलीगल सिम हैं, इलीगल पासपोर्ट हैं, आप लोग ड्रग्स ट्रैफिक में इन्वॉल्व हैं, ह्यूमन ट्रैफिकिंग में इन्वॉल्व हैं। इस तरीके से विक्टिम को पूरा डरा देते हैं। फिर उससे कहते हैं कि अब आपको डिजिटल अरेस्ट किया जा रहा है, जिसका मतलब होता है कि आप ये बात जो हमारे साथ बात है इसको किसी को नहीं बताएंगे, आप हम जब भी फ़ोन करेंगे तभी तुरंत फ़ोन उठाएंगे, आप इस कमरे के बाहर हमसे बिना पूछे नहीं जा सकते हैं।
Thank you so much sir. Delhi से Dainik Bhaskar के लिए अफशा खान।